सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो। स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार बैंक मास्टर पर। दोस्तों सुबह के छह बज चुके हैं और आपके Piyush sir आपके लिए ताज़ा तरीन खबरें लेकर के आ चुके हैं। तो पेपर पेन लेकर के बैठ जाइए दोस्तों नोट करने के लिए, क्योंकि भाई नोट कमाना है तो नोट करना होगा और जीतना है तो सीखना होगा दोस्तों, क्योंकि लर्निंग से ही अर्निंग होती है दोस्तों। पेपर पेन लेके बैठ जाइएगा क्योंकि माथे से अच्छा खाता होता है, तो सब कुछ नोट रहेगा तो आपके लिए बेहतरीन रहेगा। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोगों को कुछ इंफॉर्मेशन अपने लेक्चर्स के रिगार्डिंग दे दूं कि ऐप पर मेरी क्लास होती है फ्री स्पेशल क्लास, तो आप लोग ऐप पर मुझे फॉलो कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, वहां से आप मुझे फॉलो करके मेरे सारे लेक्चर्स देख सकते हैं। इंटरेक्टिव क्लास होती है दोस्तों Bank Masters पर रोज सुबह छह बजे मेरी क्लास होती है दोस्तों, डेली सुबह छह बजे, और वाईफाई स्टडी 2.0 पर रात को नौ बजे होती है। GA by Piyush sir मेरा टेलीग्राम चैनल है जिसे आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों, पीयूष सिंह नाम से मुझे आप सर्च भी कर सकते हैं। ठीक है, क्लियर है। चलिए दोस्तों <clears throat> यहाँ पे Non Stop class यहाँ पे आपके लिए शुरू है। अब एग्जाम में कुछ नहीं छूटेगा, एक नजर सब कवर। ये दोस्तों आप लोगों के लिए डेली छह बजे होगा Bank Masters चैनल पर ये क्लास। दोस्तों यहाँ पे कल मैंने स्पेशल क्लास ली थी, जैसे ग्यारह बजे मैं डेली लेता हूँ, तो RRB clerk last six month current affair revision, और एक बजे मैंने top thirty banking terms and concepts को पढ़ाया था। पीएसआर टेन मेरा कोड है। जब भी ऐप को डाउनलोड कीजिए दोस्तों तो आप जो है पीएसआर टेन कोड का ही यूज करिए किसी भी काम के लिए। तो ये आपके गुरुजी का कोड है और मैक्सिमम डिस्काउंट भी आपको मिल जाता है उस पर। तो यहाँ पे हमारी टीम है दोस्तों पूरी मेंस के लिए, जो आपके लिए ताबड़तोड़ तरीके से सेशन ले रही है, मेंस के लिए स्पेशल सेशन जो आपको ले रही है दोस्तों। ठीक है, तो 13 अक्टूबर से दोस्तों ये जो है बैच आपका बहुत सारा स्टार्ट हो रहा है ऐप पर। ऐप डाउनलोड करेंगे तो चालीस हजार रिकॉर्डेड कंटेंट पाएंगे, बीस हजार प्रैक्टिस क्वेश्चन पाएंगे, अंठानवे परसेंट बच्चों का भरोसा पाएंगे और सत्तर से ज्यादा एजुकेटर्स के बैचेस आपको मिलेंगे। आपको कोड यूज करना है पीएसआर टेन, जब आप ऐप डाउनलोड कर रहे हैं तो कोड मांगता है उस समय। ठीक है, तो बहुत सारे देख सकते हैं आप यहाँ पे बैचेस आए हुए हैं बहुत सारे। तो ये सारे प्लस कोर्सेज के एक्सेस आपको मिल जाते हैं जब आप सब्सक्रिप्शन लेते हो। तो चाहे भले टीचर कहीं और पढ़ा रहा है लेकिन एक्सेस सारे मिल जाते हैं। आज का डाउट फैसिलिटी है, अपने डाउट्स के लिए इधर उधर मत भटकिए, ऐप पर डाउनलोड कीजिए ऐप को और ऐप पर ये फैसिलिटी है। दोस्तों इस समय जो है आपका ऑफर भी चल रहा है, जिसमें एक साल के सब्सक्रिप्शन पर चार महीने का एडिशनल मिल रहा है मंथ, और दो साल के सब्सक्रिप्शन पर आठ महीने। और P S R ten code use करने पे दोस्तों आपको डिस्काउंट भी मिलेगा, मैक्सिमम बम्पर डिस्काउंट मिलेगा, जिसके से आपकी प्राइस जो है पैंसठ सौ या अठहत्तर सौ है, ये तीन सौ पच्चीस रुपये पर मंथ जो है पड़ती है दोस्तों, और दस रुपये पर डे पड़ती है, जो कि आप इधर उधर खा पी के फेंक देते हैं पैसे, है ना। तो दोस्तों इससे आपके सपने, आपके जो है कि भविष्य सुरक्षित होता है। तो एक तो आपको इन्वेस्टमेंट करना ही पड़ेगा, प्लस कोर्स आप ले लीजिए, जिससे जो भी अलग अलग चैनल पे पढ़ा रहे, कोई बैंकर्स वे पे पढ़ा रहा है, कोई द बैंकर्स पे पढ़ा रहा है, कोई बैंक लेडर पे पढ़ा रहा है, कोई bank masters पे पढ़ा रहा है, कोई वाईफाई स्टडी पे पढ़ा रहा है, कोई टू पॉइंट जीरो पे पढ़ा रहा है, कोई वाईफाई स्टडी स्टूडियो पढ़ा रहा है, सबके बैचेस आपको इंक्लूड होके मिल जाते हैं। सबके बैचेस आपको इंक्लूड होके दोस्तों क्या होते हैं, मिल जाते हैं। ओके, प्लस कोर्स एकदम नेटफ्लिक्स की तरह, सब्सक्रिप्शन की तरह है कि सारे एक्सेस मिल जाएंगे। चौबीस महीने का अगर एक्सेस है, बारह से चौबीस महीने का अगर एक्सेस है, ये कॉम्बो ऑफर्स है, कॉम्बो में भी बैचेस आप ले सकते हैं। तो उस चौबीस महीने में जो भी टीचर आएंगे आने वाले, जो भी कोर्स आएगा और जो भी दोस्तों बैच आएंगे, वो सारे आप में ऐड हो जाते हैं। अगर आप इसे पाना चाहते हैं तो सब्सक्रिप्शन दोस्तों यहाँ पे अगर आप फ्री में पाना चाहते हैं तो बस संडे को एक एग्जाम दीजिए स्कॉलरशिप टेस्ट का। स्कॉलरशिप टेस्ट का एग्जाम दीजिए दोस्तों, यहाँ पे सुबह दस बजे एग्जाम होता है एंड्रॉयड ऐप पर। छत्तीस क्वेश्चन आपको पचास मिनट में करने होते हैं। एक हजार बच्चों को यहाँ पे सब्सक्रिप्शन मिलता है। टॉप थ्री को तो एक साल का सब्सक्रिप्शन पूरी तरीके से फ्री मिल जाता है। अगेन कोड यहाँ पे भी यूज करना है पी एस आर टेन। मेरी ग्यारह बजे जो है अनअकैडमी ऐप पर फ्री स्पेशल क्लास होती है, इसे जरूर अटेंड करें। सिक्स मंथ current affairs आप देख करके ही एग्जाम में जाइएगा। इसके बाद दोस्तों अगर हम लोग बात करें तो उड़ान बैच हमारी आई हुई है। उड़ान बैच में दोस्तों यहाँ पर मेरी क्लास साढ़े पाँच बजे होती है और ये क्लास प्लस सब्सक्रिप्शन वाले ले सकते हैं, तो आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेकर के इस कोर्स को एक्सेस कर सकते हैं जो साढ़े पाँच बजे डेली होती है। और दोस्तों इसमें जो है आपको बैंकिंग करंट अफेयर मैं केवल पढ़ा रहा हूं ताबड़तोड़ तरीके से। बैंकिंग करंट अफेयर से जो बदला हुआ पैटर्न है कि बैंकिंग करंट अफेयर से बैंकिंग कॉन्सेप्ट पूछ रहा है, तो यहाँ पे मैं वो आप लोग को समझाता हूँ, ठीक है, पढ़ाता हूँ और बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। ओके, तो दोस्तों आपको क्या करना है, पी एस आर टेन कोड करके ये सब्सक्रिप्शन लेना है। दस रुपए पर डे से भी कम की कॉस्टिंग आएगी, बेस्ट डिस्काउंट मिलेगा। ना मिले पी एस आर टेन पे तो आप GA by Piyush sir पे मुझसे कांटेक्ट करके अपना बेस्ट डिस्काउंट पा सकते हैं, ठीक है। इससे बेस्ट डिस्काउंट कहीं नहीं मिलेगा। पी एस आर टेन कोड को यूज कीजिए और GA by Piyush sir पे टेलीग्राम पे मुझसे कांटेक्ट कीजिए अगर कोई भी दिक्कत परेशानी आपको आ रही है, कोई भी परेशानी अगर आपको आ रही है।
Thank you so much. Share कीजिए दोस्तों, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो लोग नए जुड़ रहे हैं वो सब्सक्राइब जरूर कर ले भैया, सेशन को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। ओके, क्लियर दोस्तों? यहां पर क्वेश्चन है, the multi dimensional poverty index report is released by which organisation? बहुआयामी गरीबी सूचकांक दोस्तों किस संगठन के द्वारा जारी किया जाता है? बहुआयामी मल्टी डायमेंशनल का मतलब क्या होता है कि केवल पैसे से ही गरीबी नहीं देखी जाती, उसके हेल्थ की सिचुएशन, उसकी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग और उसकी एजुकेशन क्या है उस पर भी जो है बात होती है। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? बिल्कुल, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। तो दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे देखें कि मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स जो है वो यूएनडीपी जारी करता है, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम। और यूएनडीपी का हेडक्वार्टर कहाँ है मेरे भाई? वो न्यूयॉर्क में है। बात हम लोग कर रहे हैं गरीबी सूचकांक की, ठीक है? किसकी बात कर रहे हैं? गरीबी सूचकांक की हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं। <coughs> दोस्तों जो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स है वो 7 अक्टूबर को रिलीज हुई है। इस रिलीज को इसको जो है यूएनडीपी और ऑक्सफोर्ड पॉवर्टी और ह्यूमन डेवलपमेंट ने मिलकर के इसे शुरू किया है। यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम दोस्तों न्यूयॉर्क में है, 170 कंट्री इसके मेंबर हैं। यूएनडीपी के कितने मेंबर हैं? 170, और न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर है। 22 नवंबर 1965 को आया था। याद रखिए यूनाइटेड नेशन के हेड एंटोनियो गुटेरस हैं, यूनाइटेड नेशन के 193 मेंबर हैं और उसका जन्म 24 अक्टूबर 1945 को हुआ था। क्लियर है? यहां तक बात क्लियर है? चलिए, तो आपस में कंफ्यूज। अब देखिए मैंने कहा कि कम से कम यहाँ पे तीन डायमेंशन में देखा जाता है। मल्टी डायमेंशनल क्यों कहते हैं? हेल्थ में देखा, हेल्थ में, एजुकेशन में और लिविंग स्टैंडर्ड में गरीबी को देखा जाता है। हेल्थ में न्यूट्रिशन और चाइल्ड मोर्टेलिटी यानी कि चाइल्ड मृत्यु दर, शिशु मृत्यु दर। एजुकेशन में ईयर ऑफ स्कूलिंग और स्कूल अटेंडेंस, और लिविंग स्टैंडर्ड में कुकिंग कैसा है, फ्यूल सैनिटेशन कैसा है, drinking water, electricity, housing, assets, इन सब की क्या क्वालिटी है। ठीक है तो दोस्तों यहाँ पे जो बहुआयामी जो है यहाँ पे गरीबी सूचकांक, उसके कुछ आंकड़े अगर हम लोग लिया जाए, कुछ आंकड़े कुछ लिया जाए तो भारत में छह बहुआयामी गरीब लोगों में से पांच निचली जनजातियों या जातियों से आते हैं। अनुसूचित जनजाति समूह का 9.4 परसेंट बहुआयामी गरीबी में रहते हैं। अनुसूचित जा, सूचित जाति समूह का 33.3 परसेंट बहुआयामी गरीबी में रहते हैं। अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी में 27.2 परसेंट बहुआयामी गरीबी में रहते हैं। भारत में लगभग 12 परसेंट जनसंख्या महिला प्रधान परिवारों में रहती है। तो दोस्तों दुनिया भर में लगभग दो तिहाई बहुआयामी गरीब 836 मिलियन ऐसे घरों में रहते हैं जहां किसी भी महिला या लड़की ने कम से कम छह साल की पूरी शिक्षा पूरी नहीं की है। छह साल की भी महिलाएं जो है शिक्षा नहीं पूरी करती, कम से कम एक पुरुष तो कर ले रहा है, यहाँ तो लड़कियां कर भी नहीं रही है। 227 मिलियन गरीब भारत में रहते हैं दोस्तों, इसका ये आंकड़ा आया है इस रिपोर्ट में। और रिपोर्ट में यह भी पाया गया है कि बहुआयामी गरीबी में रहने वाली महिलाओं और लड़कियों को अपने अंतरंग साथी से हिंसा का अधिक खतरा होता है। देखो भाई, पैसा नहीं रहेगा तो किचकिच होगी हस्बैंड वाइफ में, वाइफ कुछ चाहती है, हस्बैंड नहीं दिलवा पा रहा है, या वाइफ की एक्सपेक्टेशन कहीं ना कहीं जो ज़रूरत की चीज़ें वो भी नहीं हो पा रही है, तो वाइफ में भी इरिटेशन आता है, फिर फ्रस्ट्रेशन हस्बैंड में भी आता है, जड़ देता है दबा दब दबा दब। तो इस तरीके की हिंसा जो है अक्सर गरीब परिवारों में देखी जाती है, जो कि क्योंकि भाई वहां पे पैसा नहीं है, वो पी के आ गए भाई साहब शाम को, और शाम को पी के आ गए, वाइफ बोल रही कि पैसा नहीं है, अरे ये चावल नहीं है, जो है खाना कैसे खाएंगे, रोटी आटा नहीं है, रोटी नहीं है, बच्चे कैसे खाना खाएंगे, और तुमको पीने के चाहिए। अब वो भाई साहब उसके बाद वो तो भाई साहब लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाता है। तो अक्सर ये गरीबी के कारण ही रहता है हिंसा का, ये भी इसमें देखा गया है। दोस्तों इकोनॉमिक्स में नोबेल प्राइज किसे दिया गया? अब आप सोच रहे हो कि सर इकोनॉमिक्स में नोबेल प्राइज आप दोबारा फिर बता रहे, तो इसलिए बता रहा हूं ना दोस्त, क्योंकि इकोनॉमिक्स का है और आप बैंकर बनने जा रहे हैं, और नोबेल प्राइज सबसे बड़ा प्राइज होता है। 1998 में अमर्त्य सेन को मिला था, पहले भारतीय थे, वेलफेयर इकोनॉमी, जीडीपी और वेलफेयर के लिए। ना 2019 में फिर इन्हें मिल गया अभिजीत बनर्जी, उनकी वाइफ एस्थर डुप्लो और माइकल क्रैमर को, गरीबी को दूर करने के लिए, प्रैक्टिकल अप्रोच के लिए। अब आप सोचो कि क्यों मिला था ये क्वेश्चन, पुराने से भी पूछ लेता तो नए से नहीं पूछेगा। तो दोस्तों फिर आपको ये रिवीजन नहीं है, ये आपसे क्वेश्चन है कि बताइए कि कौन है इसका विजेता। तो इसका विजेता कौन है ये आपको बताना है। तो इसका विजेता कौन है? डेविड कार्ड, जोशुआ एंग्रिस्ट और गाइडो डब्ल्यू इम्बेंस। ये तीन लोग जो है दोस्तों इसके क्या है, नोबेल पुरस्कार इकोनॉमिक्स के विजेता है। नोबेल पुरस्कार इकोनॉमिक्स के क्या है मेरे भाई, विजेता है। ठीक है, क्लियर है।
अनुज त्यागी, कल आपने इस क्वेश्चन को पूछा था कि हर मंथ आप प्लेटफॉर्म चेंज कर देते हो, कल आपका कमेंट भी आया था, कल इस पे मैंने शाम को बात भी करी थी कि यार मैं प्लेटफॉर्म चेंज कर देता हूं, इससे मुझे कोई फायदा थोड़ी हुआ, मैं तो अनअकैडमी पे ही हूं, मुझे जो सैलरी मिलनी है वही मिल रही है, तो फिर मैं प्लेटफॉर्म क्यों चेंज कर दे रहा हूं? क्योंकि मैं तुमको बेस्ट टीम के साथ एजुकेशन देना चाहता हूं। क्यों मैं बड़े प्लेटफॉर्म छोड़ के 2000 सब्सक्राइबर वाले प्लेटफॉर्म पे आके राधे सर के साथ जुड़ा? क्योंकि केवल जीए से ही तो तुम्हारा सिलेक्शन नहीं होगा, तुम्हें रीजनिंग भी चाहिए, मैथ भी चाहिए और इंग्लिश भी चाहिए। तो एक बेस्ट टीम बना के एक नए चैनल पे नए तरीके से शुरू किया जाए जहां पे आपको कोई भी दिक्कत ना हो। ठीक है, आप कल से बहुत परेशान हैं और यही बात आप बोले और वो बात मुझे लगी कि यार मैं क्यों कर रहा हूं, बच्चे जब मेरी फीलिंग्स को नहीं समझ रहे हैं तो मैं क्यों कर रहा हूं ये सब, मैं भी वहीं पे पढ़ाता चुपचाप, तो यार मुझे क्या फायदा है बताओ, मैं मेरा तो घाटा ही है ना यहाँ पे इसमें आके। मैं तो तुम लोग को बेस्ट टीम से जोड़ने के लिए कि हम लोग बेस्ट टीम से जुड़ जाएं, मैं भी बेस्ट टीम से जुड़ जाऊं और तुम भी बेस्ट टीम से जुड़ जाओ, तो हम लोग जो है एक बेहतर तैयारी जो है कर पाएंगे, सिलेक्शन के नजदीक पहुंच पाएंगे। समझ रहे हैं? और कोई बहुत बड़े प्लेटफॉर्म पे तो हम जुड़े नहीं थे कि जो है आ, कि वही है अनअकैडमी का, चाहे यहां पढ़ा लूं चाहे वहां पढ़ा लूं। अब मैं दोनों जगह पढ़ा सकता था, लेकिन यार फिर वही एनर्जी डिस्ट्रीब्यूट हो जाती। वो लोग तो कह रहे थे वहां पे पढ़ाते रहिए और यहाँ पे भी पढ़ा दीजिए। अब देखो यार एनर्जी फिर वही कम हो जाती। अभी मैं आपको एक घंटे डेढ़ घंटे की क्लास लेता हूं तो आप समझ सकते हैं कि मेरा कोई इसमें फायदा नहीं है, इसमें आप ही का फायदा है। मुझे एक रुपए भी एक्स्ट्रा नहीं मिला इस बात का कि आप इस चैनल पे पढ़ा दीजिए, मेरा इसमें घाटा ही हुआ है, लेकिन आपके फायदे के लिए हमने अपना घाटा सहा है, कोई दिक्कत नहीं है, हम 2000 सब्सक्राइबर वाले चैनल पे पढ़ा लेंगे। ठीक है, तो कभी-कभी चीजें जो है आप जिस एंगल से देखते हो उस एंगल से आप स्टूडेंट के एंगल से सोचते हो। हम बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए सोचते हैं कि क्या कोई रीजनिंग में वीक है, कोई इंग्लिश में वीक है, कोई मैथ में वीक है। एक बढ़िया टीम के रूप में जहां पे काम हो उनके साथ जो, देखो टीम का ही इंपॉर्टेंस है, टीम की ही असली इंपॉर्टेंस होती है दोस्तों, याद रखिएगा। ठीक है, तो दोस्तों यहां पर देखा जाए तो लेबर इकोनॉमिक्स में इनके, अब ये जरूर रीजन याद रखिएगा, नोबेल प्राइज फॉर इकोनॉमिक्स का आपको क्या याद रखना है, रीजन याद रखना है। बात समझ में आ रही है? रीजन क्या है ये जरूर याद रखना है। जैसे मैंने बताया 1998 का अमर्त्य सेन का रीजन क्यों मिला था इकोनॉमिक्स का, और अभिजीत बनर्जी जो मुंबई में जन्मे थे उनका भी।
दोस्तों यहां पर क्यों मिला है? लेबर इकोनॉमिक्स में उनके जो है अनुभवी कंट्रीब्यूशन के लिए मिला है। आधी रकम इनको मिल गई है दोस्तों, ये भी याद रखिएगा, आधी रकम किसको मिल गई है? इनको मिल गई है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों सेकंड जो है यानी कि 25% आधी में इन दोनों लोगों में डिवाइड हो जाएगा, गाइडो डब्ल्यू इम्बेंस में और जोसुआ डी एंग्रिस्ट में ये क्या हो जाएगा? डिवाइड हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? डेविड इकोनॉमिक को लेकर के एंग्री हैं गुंडों पर, वाह वाह वाह, वेरी गुड संकेत, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, गुड मॉर्निंग बाबूजी। तो दोस्तों दूसरा जो अवार्ड मिला है वो किस पर मिला है? कॉजल रिलेशनशिप पर। कारण बताओ रिलेशनशिप पर, कॉजल, क्योंकि कोई भी रिलेशनशिप बिना कॉज के नहीं होता है दोस्तों। हर रिलेशनशिप कोई ना कोई कॉज का होता है। माँ बाप के रिलेशनशिप को छोड़ दीजिए तो उसके बाद जो भी रिलेशनशिप है वो किसी न किसी स्वार्थ से है, किसी न किसी गिव एंड टेक से है, किसी न किसी कारण से है। तो दोस्तों यहां पर ये जो है नोबेल प्राइज इन इकोनॉमिक्स की बात हो रही है, तो वो जो है इन दोनों रीजंस को याद रखिए, एक लेबर इकोनॉमिक्स और एक कॉजल रिलेशनशिप। क्या याद रखेंगे? लेबर इकोनॉमिक्स और कॉजल रिलेशनशिप, लेबर इकोनॉमिक्स और कॉजल रिलेशनशिप। डेविड कार्ड को मिला है आपका लेबर इकोनॉमिक्स के लिए, क्योंकि डेविड के पास क्या है? लेबर कार्ड है। डेविड के पास क्या है दोस्तों? लेबर कार्ड है। डेविड के पास क्या है दोस्तों? लेबर कार्ड है, इसलिए इनको लेबर इकोनॉमिक्स में मिला है। तो ये ट्रिक है आपको याद रखने के लिए, ठीक है, क्लियर है। उसके बाद दोस्तों जोशुआ डी एंग्रिस्ट और गाइडो डब्ल्यू इम्बेंस को मिला है कारण के लिए, ठीक है। तो किसी कारण से ये जो है एंग्री है, किसी कारण से ये जोश में आ गए और एंग्री हो गए हैं और गुंडों को भेज दिया है, गुंडों को जो है भेज दिया है एम्बियंस में, एम्बियंस में गुंडों को भेज दिया है किसी कारण से। तो कारण संबंधों के विश्लेषण के लिए इन्हें अवार्ड मिला। अब दोस्तों आप एक चीज और याद रखिए, एक चीज और इंपॉर्टेंट है कि नोबेल प्राइज सिक्स एरियाज में दिया जाता है, मैक्सिमम तीन लोगों को किसी एक एरिया में दिया जा सकता है। दोस्तों पांच एरिया में तो स्वीडन के स्टॉकहोम में दिया जाता है, नोबेल पीस प्राइज जो है वो नॉर्वे की कैपिटल ओस्लो में दिया जाता है। शुरू में वसीयत के अनुसार पांच ही एरिया में दिया जाना था, इकोनॉमिक्स वाला बाद में ऐड हुआ है। इकोनॉमिक्स वाला दोस्तों बाद में ऐड हुआ है। ये कब ऐड हुआ है? 1969 में। 1968 में स्टेब्लिश हुआ था, 1969 में पहला नोबेल प्राइज ऑफ इकोनॉमिक्स दिया गया था। तो अर्थशास्त्र का नोबेल प्राइज पहली बार उन्नीस सौ उनहत्तर में दिया गया था दोस्तों, ये याद रखिएगा, ठीक है, क्लियर है। तो दोस्तों ये जो है Sveriges Riksbank prize in economic science इसको कहते हैं, ठीक है। Sveriges Riksbank in economics ये अवार्ड देता है दोस्तों, ये भी बात याद रखिएगा, ठीक है। ये किसके द्वारा दिया जाता है? Royal Swedish Academy of Science, Royal Swedish Academy of Science जो कि स्टॉकहोम स्वीडन में है। दोस्तों किस दिन दिया जाता है? 10 दिसंबर को। अनाउंस अभी हो गया लेकिन 10 दिसंबर को दिया जाएगा दोस्तों, जिस दिन ह्यूमन राइट्स डे मनाते हैं। अल्फ्रेड नोबेल डायनामाइट के आविष्कारक स्वीडिश साइंटिस्ट का पुण्यतिथि है, उन्हीं के विल के अनुसार ये 1901 से दिया जा रहा है नोबेल प्राइज, ठीक है, 1901 से दिया जा रहा है। ओके, तो इकोनॉमिक्स वाला ये जरूर याद रखिए कि क्यों दिया गया, बाकी सबका नाम याद रख लीजिए चलेगा, इकोनॉमिक्स में याद रखिए। पिछली बार ऑक्शन थ्योरी के लिए दिया गया था पॉल आर मिलग्रोम को, है ना। दोस्तों वर्ल्ड आर्थराइटिस डे कब मनाया जाता है? वर्ल्ड आर्थराइटिस डे दोस्तों कब मनाया जाता है? तो ये 12 अक्टूबर को हर साल वर्ल्ड आर्थराइटिस डे दोस्तों मनाया जाता है, ठीक है, क्लियर है। गठिया के बारे में दोस्तों हर जोड़ जोड़ में कुछ सूजन की स्थिति हो जाती है, कठोरता का कारण हो जाता है, जो उम्र के साथ खराब हो जाती है चीजें। बात समझ में आ रही है? तो ये सब इसके सिम्टम्स हैं गठिया के। आप देख रहे हैं कहाँ कहाँ ज्वाइन में पेन होता है गठिया में, समझ रहे हैं? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। इसको जो है इसी के जागरूकता के लिए हर साल जो है 12 तारीख को ये मनाया जाता है। न्यायमूर्ति राजेश बिंदल जी को हाल ही में किस आ, हाई कोर्ट का जज बनाया गया? किस हाई कोर्ट का जज बनाया गया दोस्तों? फटाफट से आप लोग बताएंगे किस हाई कोर्ट का जज बनाया गया। तो न्यायमूर्ति राजेश बिंदल को हाल ही में किस राज्य में मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों इन्हें जो है Allahabad high court, Allahabad high court का जो है जज बनाया गया। दोस्तों जो यूपी का जो पुराना नाम था वो था United Province Agra and Awadh, Agra and Awadh नाम था दोस्तों, ठीक है, Agra and Awadh, United Province Agra and Awadh. फिर बाद में यूनाइटेड प्रोविंस हुआ और फिर 1950 में दोस्तों इसका नाम उत्तर प्रदेश हो गया। क्या हो गया? उत्तर प्रदेश हो गया। यानी शॉर्ट में तब भी यूपी था, अब भी यूपी है। और दोस्तों जो आ, आपका जो अवध प्रांत के करीब था, ये जो इलाहाबाद में ये जो है नवाब रहते थे, है ना, इलाहाबाद में। और इलाहाबाद यूपी की राजधानी हुआ करती थी, यूपी की राजधानी इलाहाबाद हुआ करती थी। इसीलिए आज भी यूपी का जो आ, आ, क्या कहते हैं हाई कोर्ट है वो इलाहाबाद में ही है, इलाहाबाद में ही है, है ना, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त, आगे बढ़ते हैं।
ये जो हाई कोर्ट बना था दोस्तों, ये 17 मार्च अठारह में बना था, यानी कि 17 मार्च 1866 में दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। यह भारत में स्थापित होने वाले सबसे पुराने हाई कोर्ट्स में से एक है। लेकिन अगर पूछा जाए सबसे पुराना कोर्ट कहाँ बना था, सबसे पुराना कोर्ट जो है कोलकाता में बना था, क्योंकि न्याय की व्यवस्था वहीं से शुरू हुई थी, क्योंकि भारत की राजधानी अंग्रेजों ने कलकत्ता को बनाया था, जिन्हें उन्हें फोर्ट विलियम्स कहा करते थे। पुराने जमाने में कलकत्ता कहते थे, अब तो बंगाली एक्सेंट में वो कोलकाता हो गया। पहले C A L C U double T A spelling थी, अब K O L K A T A spelling हो गई है, ठीक है, क्लियर है। चलिए दोस्तों, निम्नलिखित में से किसने जयपुर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का प्रबंधन अपने हाथ में ले लिया है? दोस्तों रोज किसी न किसी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का प्रबंधन अपने हाथ में ले लिया है, ऐसी खबरें आती रहेंगी। तो दोस्तों इसलिए मैं चाहता हूं कि आपको एक साथ ही बता दिया जाए कि कौन कौन सा एयरपोर्ट ये अदानी को मिला हुआ है। आज मैं सोच रहा हूं एक साथ ही बता दूं ताकि आपको एक ही न्यूज में सारे एयरपोर्ट हो, तो आप अलग अलग खबर पढ़ोगे तो आप आश्चर्य में नहीं होगे कि अरे ये भी मिल गया अडानी को, अरे ये भी मिल गया अडानी को, अरे ये भी मिल गया। तो दोस्तों ये अडानी ग्रुप का आईपीओ भी आने वाला भाई साहब, तो जरूर पैसा लगा दीजिएगा। अडानी ग्रुप का आईपीओ आने वाला, पैसा लगा दीजिएगा भाई साहब। इनसे ज्यादा संपत्ति तो जेफ बेजोस भी ने भी क्रिएट नहीं की। 25 बिलियन से सीधे 75 बिलियन भैया कोई दुनिया में नहीं पहुंचा। सब मोदी हैं तो मुमकिन है भाई साहब। गजब का जो है इनका इनका जो है उछाल आया है। तो दोस्तों एयरपोर्ट को 50 साल के लिए लीज पर दिया गया। किसके, कितने के लिए? 50 साल के लिए जो है लीज पर दिया गया है। अदानी ग्रुप का जो अदानी एयरपोर्ट वाला जो कंपनी है वो दोस्तों अडानी की जो कंपनियां हैं उसका हेडक्वार्टर अहमदाबाद में है। कहां पे है? क्लियर है, समझ गए? तो दोस्तों अगर हम लोग देखें तो मैंने कहा था कि आपको मैं सारे एयरपोर्ट के बारे में बता दूंगा, तो आपके सारी समस्या आज खत्म कर दूंगा। अडानी एयरपोर्ट कंपनी ने जो है छह जो है एयरपोर्ट अपने हाथ में लिए या भारत सरकार ने इनको दे दिए हैं। तो दोस्तों अडानी एयरपोर्ट, यहां पे आप लोगों का कुछ कंटेंट कट तो नहीं रहा है ना? नहीं, कट तो नहीं रहा है। हम्म तो दोस्तों कटने नहीं देंगे कोई भी कंटेंट। अहमदाबाद में, अहमदाबाद का सरदार पटेल एयरपोर्ट याद रहेगा, अहमदाबाद, इन सब सारे एयरपोर्ट को दिमाग में बसा लो। 50 साल के लिए दिया गया है लीज पर, 50 साल के लिए लीज पर दिया गया है। अहमदाबाद का सरदार पटेल एयरपोर्ट, यहीं पे अदानी का हेडक्वार्टर भी है। लखनऊ का चौधरी चरण सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट, पहला अहमदाबाद हो गया, दूसरा लखनऊ हो गया।
मंगलुरु का एयरपोर्ट तीसरा हो गया दोस्तों, जयपुर हो गया दोस्तों चौथा एयरपोर्ट, पांचवा अभी कल मैंने आपको पढ़ाया था गुवाहाटी का गोपीनाथ बारदोली एयरपोर्ट इनके नाम किया गया था, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे छठवां देखिए तिरुवनंतपुरम है। अब एक बात बताओ, इन छह एयरपोर्ट में से कौन सा एयरपोर्ट नहीं है? इन छह एयरपोर्ट में से कौन सा एयरपोर्ट नहीं है जो अदानी के पास है लेकिन इस लिस्ट में नहीं है? किस लिस्ट में नहीं है दोस्तों? अहमदाबाद, लखनऊ, मंगलुरु, जयपुर, गुवाहाटी और तिरुवनंतपुरम में से कौन सा नहीं है? तो दोस्तों ये बात याद रखिएगा कि चौहत्तर परसेंट हिस्सेदारी इनको मिली थी, तभी ये भारत के दूसरे नंबर के अमीर आदमी बने। चौहत्तर परसेंट शेयर इनका है उस एयरपोर्ट में जो इस लिस्ट में नहीं है, उसका नाम है दोस्तों Mumbai airport, Chhatrapati Shivaji airport, Mumbai airport दोस्तों, Chhatrapati Shivaji Maharaj airport, international airport, Mumbai airport दोस्तों इसमें नहीं है। और एक और एयरपोर्ट की जो है ये कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, वो भी इनके अंडर में है दोस्तों, नवी मुंबई एयरपोर्ट का कंस्ट्रक्शन शुरू किया है अडानी ने। तो दोस्तों भाई साहब पोर्ट भी इन्हीं के पास, जहां से तीन हजार किलो हीरोइन बरामद हुआ, बहुत सारे पोर्ट इनके पास हैं, अदानी पोर्ट के पास, अदानी एयरपोर्ट के पास बहुत सारे एयरपोर्ट भी है। तो छह तो यही दिख गए जो पचास साल के लीज पर है, बाकी ये मुंबई वाले में तो शेयर है भाई साहब पूरा का पूरा, यहाँ तो मालिकाना हक मिल गया है। तो यहाँ पे याद रखिएगा दोस्तों, छह ये एयरपोर्ट हो गए और दो ये एयरपोर्ट हो गए, ठीक है। गुवाहाटी, तिरुवनंतपुरम, जयपुर, बेंगलुरु, अहमदाबाद, लखनऊ। मैं भूल जाता हूँ यार, तुम लोग याद रखना, मुझे बता देना इन छह एयरपोर्ट के बारे में, क्वेश्चंस आएंगे यहाँ से, ठीक है, क्वेश्चंस आएंगे। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का पहला सौर ऊर्जा से चलने वाला एयरपोर्ट पुडुचेरी का है, लेकिन भारत का सबसे पहला एयरपोर्ट दोस्तों वो कौन सा है? वो है कोचीन एयरपोर्ट, आपका केरल में है, जो हंड्रेड परसेंट सौर ऊर्जा से चलने वाला, उसे यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम से champion of the earth award भी मिला था दोस्तों। वैसे ही कैंपेगौड़ा एयरपोर्ट है बेंगलोर का, जिसे वॉइस ऑफ कस्टमर अवार्ड मिला था, सेंटर ऑफ एक्सीलेंस अवार्ड। अभी कोचीन एयरपोर्ट को कस्टम कस्टमर फ्रेंडली एयरपोर्ट का भी अवार्ड मिला। दिल्ली का इंदिरा गांधी एयरपोर्ट दुनिया के बेस्ट एयरपोर्ट्स में आता है दोस्तों, और वो कार्बन इमिशन में भी सबसे कम है जो है इंदिरा गांधी एयरपोर्ट, और मुंबई वाला सबसे व्यस्त एयरपोर्ट्स में आता है। अब भारत का जो पच्चीस परसेंट एयरपोर्ट का मार्केट ये अदानी जी के पास चला गया है, ठीक है, क्लियर है।
पोर्ट और एयरपोर्ट में डिफरेंस क्या होता है? एयरपोर्ट में हवाई जहाज का जो है कि आना होता है, जाना होता है। पोर्ट समुद्र के किनारे होते हैं, जहां पे समुद्री जहाज आते हैं उन्हें पोर्ट कह, पोर्ट कहते हैं, उन्हें बंदरगाह कहते हैं। ठीक है, तो आप देखिए भैया इनको मिल गया 11 अक्टूबर को ये वाली चाबी। देख रहे हैं, इस चाबी से पूरा रनवे जा रहा है। जयपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट का चाबी इनको दिया जा चुका है कि भैया आज से आप ही हमारे पालनहार हैं, है ना। क्लियर है। चलिए 1988 में गौतम अदानी ने ये कंपनी शुरू की थी। कौन है फाउंडर इसके? गौतम अदानी। अदानी स्टैंड भी अहमदाबाद में दोस्तों, नरेंद्र मोदी स्टेडियम में अहमदाबाद में दोस्तों इनके नाम से स्टेडियम में स्टैंड भी बनाया गया, जो 1,32,000 की कैपेसिटी वाला नरेंद्र मोदी स्टेडियम बना है। मेरे हिसाब से उसे भी अदानी ने खूब पैसे देके बनवाया है, इसीलिए उनके नाम से इस स्टैंड का नाम रखा गया है। दोस्तों फीफा ने भारत के 2022 अंडर 17 महिला विश्व कप के शुभंकर का अनावरण किया है। इस मस्कट का नाम क्या है दोस्तों? जब भी कोई गेम अगर आता है तो उसका मस्कट जरूर होता है, मस्कट होता है, ठीक है। तो यहां पर अगर देखिए तो इंडिया में होने वाला है 2022 में। पहला तो ये याद रखिए कि under 17 women world cup football का, फीफा मतलब समझ लो फुटबॉल, आईसीसी मतलब क्रिकेट और एफआईएच मतलब हॉकी, एफआईएच वर्ल्ड कप मतलब हॉकी वर्ल्ड कप। लड़कियों को बता रहा हूं, वो कई बार मेरे से क्वेश्चन पूछा गया फीफा वर्ल्ड कप मतलब क्या होता है सर। जैसे अभी एक ने पूछा हमारे बच्चे ने कि सर पोर्ट और एयरपोर्ट में क्या डिफरेंस होता है, तो बिल्कुल किसी का भी कुछ भी क्वेश्चन हो सकता है। तो दोस्तों इस शुभंकर का नाम क्या है? ईभा। ईभा जो है इसकी जो है ये एशियाटिक लॉयन है, एशियाटिक लॉयन है दोस्तों ईभा। ये मस्कट बनी है अंडर 17 महिला विश्व कप फीफा की। फीफा की अगर बात करें दोस्तों तो फीफा में भारत की जो रैंकिंग है वो 107 रैंकिंग है, 177th रैंक है इंडिया की दोस्तों, ये बात याद रखना है, ठीक है, क्लियर है, ओके। उसके बाद फीफा का जो हेडक्वार्टर है दोस्तों ये ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है, ये बात भी याद रखिए। 21 मई 1904 को दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी, इसकी स्थापना हुई थी 21 मई 1904 को पेरिस में। दोस्तों पेरिस में ही आपकी इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की भी स्थापना हुई थी, लेकिन आज तो वो लॉजेन स्विट्जरलैंड में उसका हेडक्वार्टर है। तो उसी तरीके से दोस्तों यहाँ पे फीफा के हेड कौन है? जियानो इन्फेंटिनो, जियानी इन्फेंटिनो इसके हेड हैं। और जो है इंडिया की रैंकिंग 107 है दोस्तों, ये जरूर याद रखिएगा, ठीक है दोस्तों। वर्ल्ड अर्थराइटिस डे 12 अक्टूबर को मनाया गया, जो कि जोड़ों के दर्द को बताता है, गठिया के रोग को बताता है। इस बार इसकी थीम क्या है दोस्तों, इसकी थीम क्या है? जब भी इंपॉर्टेंट डेज पूछे जाते हैं तो कई बार जो है इंपॉर्टेंट डेज की थीम भी पूछ जाती है। तो क्या है दोस्तों? Don't delay connect today, don't delay connect today इसकी थीम है दोस्तों। डोंट डिले कनेक्ट टुडे इसकी थीम है। टाइम टू वर्क, देरी ना करें, आज ही जुड़े। ठीक है, क्लियर है? चलिए, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। उसके बाद दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे देखा जाए आर्थराइटिस की ये सारी बीमारियां हैं, ये सब के टेंशन नहीं लेना है। भारत के लिए 2021 state of the education report no teacher no class किस संगठन द्वारा शुरू की गई है? किस संगठन द्वारा शुरू की गई है दोस्तों? तो यूनेस्को इंडिया के द्वारा शुरू की गई। यूनेस्को इंडिया का हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है, लेकिन यूनेस्को का हेडक्वार्टर पेरिस में है। यूनेस्को ने आपका चालीसवां वर्ल्ड हेरिटेज साइट धोलावीरा चुना है, उनतालीसवां रामप्पा मंदिर। और यूनेस्को ही वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स को संरक्षित करता है। चालीस वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं भारत में। और अभी लीवरपूल रिवर फ्रंट जो यूके का, यूनाइटेड किंगडम का रिवर फ्रंट था, उसे यूनेस्को ने अपने वर्ल्ड हेरिटेज साइट की लिस्ट से बाहर कर दिया, क्योंकि उनकी प्राचीनता को खत्म करके उसका आधुनिकीकरण करने में वो बिजी है। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है दोस्तों? मोस्ट टीचर वैकेंसी कहाँ पे इस रिपोर्ट के अनुसार पाई गई है? यूपी में पाई गई है। कहाँ पे? यूपी में पाई गई है। ठीक है, उसके बाद बिहार, उसके बाद बंगाल। भाई सबसे ज्यादा आबादी भी तो यहीं पर है, समझ रहे हैं। इक्कीस हजार MP has the highest number of single teacher school. Single teacher school सबसे ज्यादा किस राज्य के पास है? यहाँ पे एमपी के पास है। ठीक है, क्लियर है, बहुत बढ़िया। ये जो है रिपोर्ट है दोस्तों, यहाँ पे no teacher no class report world teacher day के दिन शुरू हुआ पांच अक्टूबर को। दोस्तों पांच सितंबर को हम लोग टीचर्स डे मनाते हैं सर्वपल्ली राधाकृष्णन के बर्थडे पर, लेकिन पांच अक्टूबर को ठीक एक महीने बाद हम वर्ल्ड टीचर्स डे मनाते हैं, उसी पर यह रिपोर्ट आई है, state of education report S O E R. दोस्तों ऐसे ही एक रिपोर्ट आई थी all India survey for higher education, ये पूछा गया था आयशे जो है ये किससे संबंधित है? शिक्षा मंत्रालय से संबंधित है। जून में ये रिपोर्ट आई थी दोस्तों, एग्जाम में पूछा गया है। इंडिया में फुटबॉल के head all India football federation उसे कहते हैं, वो है प्रफुल्ल पटेल, वो फीफा इंडिया के नहीं है, ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के। जैसे इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के नरेंद्र बत्रा है, लेकिन इंडिया में हॉकी के हेड कौन है? मिजोरम के हैं ज्ञानेंद्रो निंगोबम। रेसलिंग फेडरेशन के हेड कौन है? बृजभूषण शरण सिंह। एथलेटिक फेडरेशन के हेड कौन है? आदिल सुमरा, आदिल सुमरेवाला। बीसीसीआई के हेड कौन है? आपके सौरभ गांगुली। उपाध्यक्ष राजीव शुक्ला, सचिव जय शाह। और दोस्तों आ, और कौन सा बच गया?
को अभी याद था। टेबल टेनिस फेडरेशन के हेड है दुष्यंत चौटाला, जो कि हरियाणा के क्या है, उप मुख्यमंत्री भी हैं। ओके, क्लियर है। डूरंड कप भी फुटबॉल का है जिसे गोवा ने जीता है, गुडबॉल फुटबॉल फुटबॉल क्लब ने। Very good Bharat Bhushan, very good, clear है। वर्ल्ड टीचर डे का कोई रीजन नहीं है, नेशनल टीचर्स डे का रीजन है, ठीक है। वर्ल्ड वाले जो होते हैं ना वो ऐसे होते हैं कि यूनाइटेड नेशन में इस दिन से शुरू किया जा रहा है, इस दिन से शुरू किया जा रहा है। वैसे मैं चेक कर लूंगा वर्ल्ड टीचर्स डे क्यों मनाते हैं, आप लोग को बता दूंगा, आपकी अगर इतनी इच्छा है जानने की। वर्ष के किस दिन को अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस के रूप में मनाया जाता है? International day for disaster reduction दोस्तों ये किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 13 अक्टूबर को, डिजास्टर रिडक्शन डे दोस्तों मनाया जाता है। तो चलिए दोस्तों बताइए, हमारे यहाँ NDRF national disaster relief force है, ये जो है एनडीआरएफ के हेड कौन है? फटाफट बताइएगा कि एनडीआरएफ के हेड कौन है, फटाफट बताना है दोस्तों आपको, ठीक है। एनडीआरएफ के हेड कौन है? तो दोस्तों जो है यहाँ पे ये हर साल जो है मनाया जाने लगा। कब से मनाया जा रहा है? 1989 से मनाया जा रहा है, 1989 से ये हर साल मनाया जा रहा है। किस राज्य ने कक्षा 9 से लेके कक्षा 12 तक, क्लास 9 से क्लास 12 तक पढ़ने वाले अपने स्कूली बच्चों के लिए देश के मेंटर कार्यक्रम को शुरू किया है? देश के मेंटर कार्यक्रम को शुरू कर दिया गया है। कभी देश का मेंटर जो है, जब सोनू सूद को चुना गया था तो उनके घर इनकम टैक्स का छापा पड़ गया था, लेकिन फिर भी वो रुके नहीं और अब देश का मेंटर कार्यक्रम अरविंद केजरीवाल जी के साथ उन्होंने शुरू कर दिया है, ठीक है, क्लियर है। एस एन प्रधान, बिल्कुल सही, S N Pradhan is the right answer, NDRF के हेड एस एन प्रधान। तो दोस्तों अरविंद केजरीवाल ने सोनू सूद के साथ, सोनू सूद की बुक भी है दोस्तों, I am no मसीहा, I am no मसीहा। दोस्तों ये पंजाब के वैक्सीन वाले अभियान के भी जो है क्या थे, ब्रांड एम्बेसडर थे। ये एसर एसर टैब जो वो लैपटॉप आता है उसके भी ब्रांड एम्बेसडर हैं। और दोस्तों ये तो मसीहा है ही यार, इनको क्या कहना है, क्या इन्होंने मदद की है, वाह। मतलब ग, मतलब गजब का ही होता है यार कि अब हम लोग को कोई एक काम कह दे तो हम लोग उसको अवॉइड करते हैं। इन्होंने न जाने कितने लोगों के जो है बातों को अमल किया, उनके सपनों को पूरा किया। आज भी रोज कई लोगों की समस्याएं सुनते हैं। वाह रे सोनू सूद वाह, इनके सम्मान भी देश में बहुत मिला। इनके नाम से स्पाइस जेट ने शायद अब पूरा फोटो वाली जो है हवाई जहाज चला दी थी सोनू सूद के नाम से। यानी देश के कितने गरीबों ने अपने दुकानों के नाम खोल लिए जो प्रवासी मजदूर वापस लौटे। तो यार सोनू सूद मानना पड़ेगा।
भाई आ, इनका जो है एक रेडमी 9 में भी ये ब्रांड एम्बेसडर है, जो स्कूली बच्चों को फ्री में मोबाइल बांट रही है रेडमी। ठीक है, क्लियर है। चलिए तो दोस्तों ये जो देश का मेंटर कार्यक्रम है क्या, अब समस्या ये है कि सोनू सूद को छोड़िए, हमें ये बताइए कि देश का मेंटर कार्यक्रम क्या है। ठीक है, तो दोस्तों देश का मेंटर कार्यक्रम क्या है कि दिल्ली सरकार ने राज्य के सरकारी स्कूलों के नौवीं से बारहवीं कक्षा में पढ़ने वाले बच्चों के लिए देश के मेंटर नामक एक परामर्श कार्यक्रम शुरू किया है। देश के मेंटर कार्यक्रम के तहत छात्रों को देश भर के पेशेवरों और शिक्षाविदों, यानी एक से एक जो मदद करना चाहते हैं, जो इंटेलेक्चुअल लोग हैं, उनके द्वारा रोजाना 10 से 15 मिनट के लिए करियर विकल्पों से लेकर किशोर संबंधी चिंताओं तक के मुद्दों पर सलाह दी जाएगी। भाई बच्चों के बहुत सारे डाउट्स होते हैं, घर में पढ़ा लिखा नहीं है गार्जियन तो उसको सही गाइडेंस नहीं मिल पाता। कई बार टैलेंटेड बच्चा सही गाइडेंस नहीं मिलने की वजह से, वो तो बच्चा है, उसको सही ऑप्शन ही नहीं पता है कि कौन कौन से ऑप्शन दुनिया में अवेलेबल है। तो अगर पता होता आईएएस में जो है कि ये हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी पूछी जाएगी तो क्लास सिक्स से मन से पढ़ते। अब पता ही नहीं था क्यों पढ़ना है, तो जब वाई ही नहीं क्लियर था हम लोग का तो हम लोग नहीं पढ़े। तो दोस्तों वही टीना डॉबी, उनकी बहन रीना डॉबी क्यों पढ़ी, उनके माता पिता आईएएस थे, तो वो बचपन से ही उनका आईएएस बनने का सपना था, वो बचपन से पढ़ती गई उसी तरीके से, उसका वाई क्लियर था और भाई फर्स्ट अटेम्प्ट में उसने निकाल लिया। समझ रहे हैं? तो दोस्तों सरकार ने एक बयान में कहा कि मेंटर छात्रों को जीवन और विभिन्न पहलुओं पर मार्गदर्शन करने के लिए रोजाना 10 से 15 मिनट फोन पर बातचीत करेंगे। देश के मेंटर्स ऐप पर भी, ऐप भी बन गया इसका, रजिस्ट्रेशन करके देश भर के इच्छुक नागरिक मेंटर बन सकते हैं। जैसे सोनू सूद मेंटर बने हैं, वैसे कोई भी व्यक्ति जो कि शिक्षा में मदद करना चाहता है वो मदद कर सकता है। एक बच्चे के कल को संवारो, देश के भविष्य को संवारो, देश के मेंटर बनो। एजुकेशन मिनिस्टर जो है यहाँ के मनीष सिसोदिया हैं दिल्ली के, बहुत अच्छा काम किया, बहुत अच्छा। आज प्राइवेट स्कूलों में जो एक्स्ट्रा फीस लेते थे जो है स्कूल, उनसे गार्जियन को पैसा वापस करवाया तो दिल्ली सरकार ने पैसा वापस करवाया। मैं इतने दिन दिल्ली में रहा भाई साहब, बिजली का बिल नहीं दिया कभी, और यहाँ पे दस हजार रुपये महीने देता हूँ बिजली का बिल। आप सोचिए कि वहां पे हर मोहल्ले में क्लिनिक है, तो कहीं ना कहीं भाजपा का समर्थक होते के बावजूद भी आज मैं यहाँ पे प्रताड़ित हो रहा हूं यूपी में।
और वहां पे केजरीवाल की राज में मैं खुश था, जबकि बहुत विरोध किया, बनारस से केजरीवाल को हरा के भेजा, मोदी को जिताया, लेकिन हम बिल दे रहे हैं, वहां पे वो लोग आराम से जिंदगी काट रहे हैं। तो दोस्तों मैं भी हूं देश का मेंटर, तो अच्छे काम करते केजरीवाल जी, इसीलिए बार बार जीतते हैं और पूरा क्लीन स्वीप करते हैं, क्लीन स्वीप करते हैं, सत्तर में सिक्सटी सेवन सीट जीतते हैं, ऐसे हल्के फुल्के में नहीं जीतते हैं। तो ये है कि दिल्ली की जनता जो है राज्य के लिए केजरीवाल को पक्का कर चुकी है अपने यहाँ, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे क्या किया जा रहा है, सोमवार को देश मेंटर कार्यक्रम की शुरुआत कर दिल्ली में नौ से बारह तक के नौ लाख छात्रों को उल्लेखनीय नागरिकों से जोड़ा जाएगा, ठीक है। और इसके लिए ब्रांड एम्बेसडर सोनू सूद को घोषित किया गया है, ब्रांड एम्बेसडर ये बने हैं। केजरीवाल ने कार्यक्रम में कहा कि बच्चों को एक बड़ा भाई, दोस्त या बहन मिलेगी जिससे वे अपनी हर बात शेयर कर सकेंगे। हमारे परिवारों में हम देखते हैं कि बड़े भाई बहन अपने छोटे भाई बहनों का मार्गदर्शन करते हैं। यदि हम राष्ट्रीय स्तर पर उसी मॉडल को दोहराते हैं तो यह पूरा देश एक बड़ा परिवार बन जाएगा, पूरा जो है बन जाएगा। अब इसमें करना क्या है, ये लोग करेंगे क्या कि देश के मेंटर कार्यक्रम में एक से दस सरकारी स्कूल के छात्रों को गोद लेने की आवश्यकता होती है, जिन्हें अपने संबंधित क्षेत्रों में सफल नागरिकों द्वारा सलाह दी जा सकती है। तो एक एक स्कूली छात्रों को गोद लीजिए, उसकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कीजिए, ठीक है दोस्तों। शूटिंग जूनियर चैंपियनशिप यानी कि आईएसएसएफ जूनियर विश्व चैंपियनशिप में भारतीय निशानेबाजी टीम ने कितने पदक जीते हैं दोस्तों, कितने पदक जीते हैं, कितने मेडल जीते हैं? तो दोस्तों यहां पर आप याद रखिए तैंतालीस मेडल जीते हैं। जूनियर निशानेबाजी टीम है तो आने वाला भविष्य निशानेबाजी में हमें दिख रहा है। वैसे तो निशानेबाजी में हमेशा दिखता है, लेकिन ओलंपिक में पता नहीं कहाँ गायब हो जाते हैं ये लोग। तो दोस्तों आईएसएसएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? International shooting sports federation, international shooting sports federation. दोस्तों यहां पर सत्ताईस सितंबर से दस अक्टूबर तक कहां चला दोस्तों, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। पेरू की कैपिटल लीमा में, पेरू की कैपिटल लीमा में दोस्तों आयोजित किया गया। तो दोस्तों यहां पे अगर तैंतालीस मेडल्स में सत्रह गोल्ड, सोलह सिल्वर और दस ब्रॉन्ज मेडल दोस्तों जीता है भारत ने। ये बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, यहाँ पे जो भी दिया गया है तैंतालीस मेडल्स, सत्रह गोल्ड, सोलह, सत्रह सोलह दस, सत्रह सोलह दस, सत्रह सोलह दस, ठीक है, क्लियर है, याद रखिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए इंडिया का झंडा जहां जहां दिखे वहां वहां देख लीजिए। टेन मीटर एयर राइफल में धनुष श्रीकांत ने गोल्ड जीता, फिफ्टी मीटर राइफल थ्री में ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर ने गोल्ड जीता। दोस्तों ten metre air pistol team में सरबजोत सिंह, नवीन नवीन और शिवा नरवाल ने जीता।
दोस्तों रैपिड फायर पिस्टल टीम में आदर्श सिंह, विजय वीर सिद्धू और अनीस अनीस ने जीता है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए ये सिल्वर वाले में रुद्राक्ष, तो सिल्वर वाला छोड़ देते हैं। यहाँ पे टेन मीटर राइफल में रुद्राक्ष बाला साहेब पाटिल ने जीता है, ठीक है। इसके बाद आदर्श सिंह ने दोस्तों यहाँ पे जीता है 25 मीटर रैपिड फायर पिस्टल में सिल्वर। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे टीम में जीता है सिल्वर मोहम्मद मलिक ने, शार्दुल विहान ने, विवान कपूर ने, ठीक है। इसके बाद ब्रॉन्ज में आए तो यहाँ पे इंडिया दिख रही है स्किट टीम में, स्किट टीम में दिख रही है राजवीर गिल, आयुष राजगुरु, रुद्र गुरु, रुद्र राजू और अभय सिंह सेखौन, इनको मिला है, ठीक है। इसी तरीके से डबल ट्रैप में विनय प्रताप सिंह चंद्रावत को गोल्ड मिला है। 25 मीटर स्टैंडर्ड पिस्टल में विजयवीर संधू को मिला है। 50 मीटर पिस्टल में अर्जुन सिंह चीमा को मिला है, ठीक है। दोस्तों 10 मीटर एयर पिस्टल में मनु भाकर को मिला है। मनु भाकर बहुत पुरानी निशानेबाज हैं। 10 मीटर एयर पिस्टल में दोस्तों रिदम सांगवान, मनु भाकर और शिखा नारवाल को मिला है। 25 मीटर पिस्टल में नामिया कपूर को गोल्ड मिला है। 25 मीटर पिस्टल में रिदम सांगवान, मनु भाकर और नामिया कपूर को दोस्तों गोल्ड मिला है टीम में, ठीक है। और स्किट टीम में इंडिया के अरीबा खान, रायजा ढिलोन और गैनेमत सेखोन को यहाँ पे गोल्ड मिला है, ओके। तो भाई साहब खूब गोल्ड मिला है, खूब सिल्वर मिला है, करीब सत्रह गोल्ड मिला है। डबल ट्रैप में मानवी सोनी, रिदम सांगवान, शिखा नारवाल, फिर इसके बाद मनु भाकर, सरबजोत सिंह, फिर विजयवीर संधू, रिदम सांगवान। तो ऐसे करके बहुत सारे गोल्ड यहाँ पे हमारे झोली में आए हैं। भारत पहले नंबर पे है, अमेरिका को दूसरे नंबर पे ढकेल दिया। और जो भी है ना, भारत की तुलना में तो बहुत ही कम है। सत्रह गोल्ड भारत ने जीता है, अमेरिका सात पे है, इटली तीन पे है, वहीं सिल्वर में सोलह पे है और ब्रॉन्ज में दस पे। यानी कि दोस्तों यहाँ पे 43 देख रहे हैं कितना बड़ा अंतर है। 43 का आधा कर लो दोस्तों तो भी जो है अमेरिका से डबल से ज्यादा मेडल जीता है इंडिया ने। लेकिन ये लोग ओलंपिक में पता नहीं कहाँ गायब हो जाते हैं, पता नहीं कहाँ गायब हो जाते हैं ओलंपिक में, ठीक है। क्लियर है? चलिए, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। तो टोटल 16 देशों के बीच में ये हुआ है, ठीक है। 16 देशों के बीच में ये टूर्नामेंट हुआ था।
तो दोस्तों प्रधानमंत्री मोदी जी ने हाल ही में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के 28वें स्थापना दिवस कार्यक्रम को संबोधित किए। एनएचआरसी के अध्यक्ष कौन है दोस्तों? एनएचआरसी नेशनल मानवाधिकार आयोग, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के हेड जो है दोस्तों थे कौन? एच एल दत्तू थे। ठीक है, क्लियर है। तो यहां पर अगर देखा जाए तो एनएचआरसी के हेड नए कौन बने हैं? अरुण कुमार मिश्रा बने हैं, अरुण कुमार मिश्रा बने। दोस्तों महिला आयोग के अध्यक्ष कौन है? रेखा शर्मा है। और दोस्तों आपका अल्पसंख्यक आयोग के हेड कौन है? सरदार इकबाल सिंह है, है ना। और एससी एससी आयोग, सुप्रीम वो शेड्यूल कास्ट आयोग के हेड शायद जो है वो है आपके विजय सांपला, विजय सांपला है शायद, है ना। एससी आयोग के जो है वो है आपके विजय सांपला। और शायद एसटी आयोग के कोई चौहान करके हैं, कोई चौहान करके हैं। Sushil Chandra chief election commissioner, very good Anurag ji, chief election commissioner Sushil Chandra, very good, बहुत बढ़िया। तो सारे आयोगों के अध्यक्ष भी याद रखिए दोस्तों। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के अध्यक्ष कौन है? नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल जो कि पर्यावरण से के रिलेटेड सम्मन भेजती है, ग्रीन ट्रिब्यूनल के हेड हैं justice A K Goel, justice A K Goel. ठीक है, क्लियर है। हर्ष चौहान, बिल्कुल सही आपने बताया है, श्रीकांत जी ने बिल्कुल सही बताया, हर्ष चौहान एसटी के हैं। ठीक है, तो प्रधानमंत्री जी ने दोस्तों एनएचआरसी का 28वां स्थापना दिवस को अटेंड किया 12 अक्टूबर को। तो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है कि दोस्तों NHRC national human rights commission की स्थापना किस दिन हुई थी? 12 अक्टूबर को हुई थी। कब हुई थी? 12 अक्टूबर को हुई थी। ठीक है, क्लियर है दोस्तों। How many action points have been recommended in the 2021 State of the Education Report for India, No Teacher No Class? जो अभी एजुकेशन रिपोर्ट आई है नो टीचर नो क्लास की, इसमें कितने एक्शन पॉइंट्स बोले गए हैं भारत की एजुकेशन को एजुकेशन को बढ़ाने के लिए? दोस्तों एक बताओ, नॉर्थ ईस्ट नॉर्थ ईस्ट रीजन यानी कि जो उत्तर पूर्वी भारत में डिस्ट्रिक्ट में जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के जो इंडेक्स आई थी उसमें कौन टॉप किया था? ये क्वेश्चन अभी आरआरबी पीओ में पूछा गया था, आरआरबी क्लर्क आने वाला है तो आपको ये बात बतानी है, फटाफट बताइएगा इस बात को, ठीक है। तो यहाँ पे देखा जाए तो 10 पॉइंट्स, 10 एक्शन पॉइंट्स रखे गए, 10 एक्शन पॉइंट्स रखे गए। 5 अक्टूबर वर्ल्ड टीचर्स डे के दिन इसे जो है शुरू किया गया है यूनेस्को इंडिया के द्वारा, ठीक है, इसे यूनेस्को इंडिया के द्वारा शुरू किया गया है, ठीक है, याद रखिएगा। तो 10 एक्शन पॉइंट्स रखे गए हैं भारत में टीचिंग को इंप्रूव करने के लिए। दोस्तों सलवाल बलमिंदर सिंह, सरदार बलमिंदर सिंह नकई जी का निधन हो गया। वह किस संगठन के अध्यक्ष थे? वह किस संगठन के अध्यक्ष थे दोस्तों? वह इफ्को के अध्यक्ष थे। इफ्को जो है आपके फर्टिलाइजर्स को बेचने वाली कंपनी है, फर्टिलाइजर्स की एक कोऑपरेटिव फेडरेशन है। इंडियन फर्टिलाइजर जो है कि जो है Indian farmer fertiliser cooperative limited दोस्तों इसको जाना जाता है इफ्को, ठीक है। इसकी company IFFCO Tokio general insurance भी है। इफ्को चौक भी आता है दिल्ली मेट्रो में, जब आप गुड़गांव की तरफ जाते हैं, गुड़गांव में इफ्को चौक भी पड़ता है, है ना। तो दोस्तों इफ्को का हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली में है। 3 नवंबर 1967 को दोस्तों ये जो है स्टार्ट हुई थी, ठीक है, क्लियर है। तो इस समय बीएस नकई इसके क्या है? चेयरमैन। तो दोस्तों याद रखिएगा, ठीक है, क्लियर है। तो बीएस नकई जी का निधन हो गया। बीएस नकई जी जो इसके चेयरमैन थे दोस्तों, इनका निधन हो गया। बीएस नकई जी इफ्को के चेयरमैन थे, जो किसानों के उर्वरकों पे काम करती। कभी भी कभी भी कोई क्वेश्चन आए नैनो फाइबर उर्वरक, कोई भी नैनो नैनो करके कोई भी जो है फर्टिलाइजर की बात करें किसने डेवलप किया है, तो इफ्को आंसर मार के आ जाना। तो दोस्तों पार्था सारथी ने बोला ईस्ट आसाम, नहीं ईस्ट सिक्किम। संजय सिन्हा जी का जवाब सही है। सिक्किम का ईस्ट जो है डिस्ट्रिक्ट है, ईस्ट सिक्किम को सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में जो है सबसे बेहतरीन अवार्ड मिला। नॉर्थ ईस्ट रीजन का एक अलग इंडेक्स ही निकाला गया था डिस्ट्रिक्ट लेवल पे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का, उसमें ईस्ट सिक्किम फर्स्ट आया था, ईस्ट सिक्किम फर्स्ट आया था, ठीक है। तो बिल्कुल यहाँ पे सही जवाब है आप लोग का, बिल्कुल सही जवाब है। तो सरदार बलविंदर सिंह जी के जो है निधन पर मोदी जी ने भी जो है अपनी जो है संवेदना प्रकट की थी, है ना, संवेदना प्रकट की थी।
दोस्तों आपदा न्यूनीकरण के लिए जो है डिजास्टर रिडक्शन के लिए जो डे मनाया गया तेरह तारीख को, एनडीआरएफ के हेड एस एन प्रधान, ये जो डे मनाया गया डिजास्टर के लिए, ये जो है डे की थीम क्या है, ये आपका क्वेश्चन है, थीम क्या है। और दोस्तों अगर हम लोग देखें, भाई मैं हट जाता हूं, इतना बड़ा है कंटेंट तो आपको सब पढ़ना भी पड़ेगा। दोस्तों भारत का पहला सुनामी रेडी राज्य उड़ीसा है। अभी देखिए गुलाब तूफान आया था जिसे पाकिस्तान ने नाम दिया, उसके बाद शाहीन आया जिसे जो है कतर ने नाम दिया, उसके पहले यास यास आया था जिसे ओमान ने नाम दिया था, उसके पहले तौकते तूफान आया था जिसे म्यांमार ने नाम दिया था। बात समझ, ये अल्फाबेटिकल चलता है, एम म्यांमार के बाद ओमान का नंबर आएगा, ओमान के बाद पाकिस्तान का नंबर आएगा, पाकिस्तान के बाद कतर का नंबर आएगा, उसके बाद क्यू आर एस टी, तो एस से फिर सऊदी अरब का नंबर आ जाएगा, फिर उसके बाद यूएई का नंबर आ जाएगा। तो इसे करके इधर के जो देश हैं वो इधर के तूफानों के नाम देते हैं, पहले से दे के रखते हैं तीन तीन चार चार नाम। तो दोस्तों इस बार की जो थीम थी international cooperation for developing countries to reduce their disaster risk and disaster losses. दोस्तों हमारे यहाँ एनडीआरएफ की टीम है जो किसी भी डिजास्टर से निपटने के लिए सक्षम है, और उड़ीसा तो एक ऐसा राज्य है जो किसी भी चक्रवात, क्योंकि बहुत चक्रवात वहां आते हैं, बहुत साइक्लोन आते हैं, तो सबसे निपट लेता है वो। उसने ऐसे सेंटर्स बना रखे हैं। नवीन पटनायक जी की बहुत बड़ी उपलब्धि है ये। तो दोस्तों एनडीआरएफ से ट्रेनिंग लेने बहुत देशों की जो है फोर्सेस आती है कि कैसे हम डिजास्टर से निपटें। तो दोस्तों ये जो है डेवलपिंग कंट्रीज को इंटरनेशनल कोऑपरेशन करना चाहिए और ये भारत करता है। डिजास्टर से बचने के लिए भारत सभी देशों की दोस्तों मदद करता है। तो ताबड़तोड़ तरीके से दोस्तों आज हम लोग ने क्या पढ़ लिया, सारे करंट अफेयर पढ़ लिए, ठीक है। अब एक रैपिड फायर खेल लेते हैं दोस्तों। यहाँ पर डाई पेंटिंग, करप्पुर कलमकारी पेंटिंग और एक वुडन नक्काशी को, कल्ला कुरुची लकड़ी की नक्काशी को जीआई टैग प्राप्त हुआ। ये दोनों जो है कलाकृतियां जो है तमिलनाडु की हैं। दोनों कलाकृतियां कहाँ की है? तमिलनाडु की है, ठीक है, तमिलनाडु की है। दोस्तों तिरूर सुपारी केरल की है जिसे जीआई टैग मिला था। सिरसी सुपारी दोस्तों कर्नाटक की है जिसे जीआई टैग मिला है। तावलोहोम पुआन जो है वो मिजोरम का है जिसे जीआई टैग मिला है। ग्रीन और वाइन टी दोस्तों दार्जिलिंग का है जिसे जीआई टैग मिला है। श्री विल्ली पुत्तूर पालकोवा चेन्नई का है जिसे जीआई टैग मिला है। देखिए चेन्नई का भी ये भी है। मोइरा बनाना और हरमल चिली और खाजा मिठाई ये गोवा का है। तेजपुर लीची दोस्तों ये आसाम का है। और आसाम का एक Judima rice wine, Judima rice wine दोस्तों इसको भी जीआई टैग मिला है। नागालैंड के स्वीट ककम्बर को मिला है और अलीबाग के व्हाइट ओनियन को दोस्तों यहाँ पे जीआई टैग प्राप्त हुआ है, जीआई टैग प्राप्त हुआ है, ठीक है, क्लियर है।
चलिए वेरी गुड, शानदार। पहला जीआई टैग दोस्तों किसको मिला था? पहला जीआई टैग आपका मिला था, क्या कहते हैं, दार्जिलिंग की चाय को। वेस्ट बंगाल में रसगुल्ला जीआई टैग प्राप्त है। मिहिदाना मिठाई जो है दोस्तों उसे अभी बहरीन भेजा गया, वो जीआई टैग प्राप्त है। सरबुजा और सरपुरिया मिठाई कृष्णा नगर नादिया जिले के हैं, उन्हें भी जीआई टैग प्राप्त है। क्लियर है, समझ गए, बात समझ में आ रही है? चलो वेरी गुड, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। भारत ने हाल ही में निम्नलिखित में से किस देश की विकास परियोजनाओं के लिए 200 मिलियन अमेरिकी डॉलर की ऋण सहायता प्रदान करने पर सहमति व्यक्त की है? 200 मिलियन अमेरिकी डॉलर की ऋण सहायता प्रदान करने पर सहमति व्यक्त की है। तो दोस्तों यहाँ पे किर्गिस्तान को 200 करोड़ का लोन दे रहा है भारत। Kyrgyzstan Bishkek som, Kyrgyzstan Bishkek som, Kyrgyzstan Bishkek som और सदायर जापारोव जो है किर्गिस्तान के दोस्तों राष्ट्रपति हैं। कभी किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तजाकिस्तान ये सब रशिया के पार्ट हुआ करते थे, रशिया के पार्ट हुआ करते थे, ठीक है। और अब दोस्तों जो है यहां पे देखा जाए अलग कंट्री है दोस्तों। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने भारत को अपना पूर्णकालिक सदस्य बनाने के लिए इनविटेशन भेजा है। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी का मुख्यालय कहाँ है? पेरिस में। पेरिस में ओईसीडी का भी मुख्यालय है और जिसने 9.7 परसेंट भारत की जीडीपी ग्रोथ बताई है। और दोस्तों यहाँ पे यूनेस्को का भी हेडक्वार्टर है। सीओपी 21 भी दोस्तों आपका जलवायु सम्मेलन जो पेरिस में हुआ था, जिसके दो डिग्री सेंटीग्रेड ग्लोबल टेम्परेचर को कम करने पर आज भी पूरी दुनिया के देश काम कर रहे हैं। दोस्तों इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी जो है वो 30 सदस्य है और 30 सदस्य आपके नाटो के भी है। ये आरआरबी पीओ में पूछा था। नाटो का हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स बेल्जियम में, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है दोस्तों। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी में और आप इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी में कंफ्यूज हो जाएंगे। तो ये जो है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रिया की कैपिटल वियना में है, जहां ओपेक का भी मुख्यालय है, organisation for petroleum exporting country का भी मुख्यालय है और एटॉमिक एनर्जी का भी मुख्यालय है। हैमबर्ग, जर्मनी के हैमबर्ग ने दोस्तों दुनिया की पहली सेल्फ ड्राइविंग ट्रेन शुरू की है। Driverless self driving train Hamburg में शुरू हुआ है आपका जर्मनी में। वहीं पे दोस्तों जापान ने दुनिया में सबसे तेज इंटरनेट स्पीड दी है, 319 टेराबाइट पर सेकंड की, है ना। क्लियर है, याद रखेंगे।
दोस्तों भारत पे के चेयरमैन के रूप में कौन नियुक्त हो गया? sbi के चेयरमैन रजनीश कुमार, sbi के पूर्व चेयरमैन रजनीश कुमार। और दोस्तों ये एचएसबीसी एशिया के इंडिपेंडेंट डायरेक्टर भी हैं और ये दोस्तों आंध्र प्रदेश के, आंध्र प्रदेश के ये जो है एडवाइजर भी हैं। और अब भारत पे के चेयरमैन को जो है यहाँ पे इनको क्यों बनाया गया है कि क्योंकि भारत पे जो है ट्वेल्व क्लब अभियान भी चला रहा है। दोस्तों यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये जो है सेंट्रम कंपनी के साथ मिल करके एक स्मॉल बैंक बना रहा है और उस स्मॉल बैंक को कल लाइसेंस मिल गया। उस स्मॉल बैंक का नाम है Unity Small Finance Bank, Unity Small Finance Bank नाम है। लेकिन कितने स्मॉल फाइनेंस बैंक हैं एक बार आरबीआई की लिस्ट में आप देख लीजिएगा। मैं आरबीआई की लिस्ट आज आप लोग को प्रोवाइड कर दूंगा। आरबीआई जितना कहे उतना ही स्मॉल फाइनेंस बैंक है, ठीक है। तो ये बारहवां हो जाएगा, अब बारहवां स्मॉल फाइनेंस बैंक। और दोस्तों ये क्या करेगा स्मॉल फाइनेंस बैंक जब भारत पे और सेंट्रम बना देंगे तो दोस्तों ये जो है Punjab and Maharashtra cooperative bank को एक्वायर कर लेगा, अधिग्रहण करेगा। इसी शर्त पे इसको स्मॉल बैंक का लाइसेंस दिया गया, इसी शर्त पे इसको स्मॉल बैंक का लाइसेंस दिया गया। क्लियर है। उस तेलुगु फिल्म निर्माता का नाम बताइए जिसे भारत में सिनेमा में उनके समग्र योगदान के लिए चौथे सत्यजीत रे पुरस्कार के लिए चुना गया। तो बी बेजवाड़ा गोपाल, बी गोपाल है दोस्तों। मलयालम लेखक जिन्हें अपनी पुस्तक मंथ लिरिले कम्युनिस्ट वर्संगल के लिए राम वर्मा स्मृति साहित्य पुरस्कार दिया गया। तो दोस्तों ये है बेनियामिन जी। कौन है? बेनियामिन जी है। अबोल हसन बनीसद्र का हाल ही में निधन हो गया, वह किस देश के पहले राष्ट्रपति थे? तो दोस्तों वह ईरान के पहले राष्ट्रपति थे। अभी कौन है? साद हरीरी करके है दोस्तों, ये इस समय जो है ईरान के राष्ट्रपति। ईरान बड़ा विवादास्पद है, भारत का मित्र देश है। चाबहार पोर्ट भारत के साथ जो है शेयर करता है। इसके जो है परमाणु वैज्ञानिक मखरीजा दे को इजराइल ने मारा था। इनके जो है सैन्य कमांडर सुलेमानी को अमेरिका ने मारा था, ड्रोन हमले में मारा था, रिमोट से मारा था, ठीक है। तो दोस्तों ईरान के साथ ये ट्रेजेडी होती रहती है। ईरान की जो कैपिटल है वो है दोस्तों तेहरान, और इसकी करेंसी रियाल है, लेकिन उसकी इतनी हालत खराब हो गई कि इन्हें अपनी एक नई करेंसी बनानी पड़ी, तोमान। इसको इनको अपनी नई करेंसी बनानी पड़ी। अबोल हसन बनीसद्र इस देश के पहले फर्स्ट प्रेसिडेंट थे। तो किसी देश के फर्स्ट प्रेसिडेंट का निधन हो जाए तो इंपॉर्टेंट बनता है दोस्तों, इंपॉर्टेंट बनता है, है ना।
दोस्तों custodian of trust a banker's memoir पुस्तक के लेखक कौन है? Again Rajnish Kumar, again Rajnish Kumar. Rajnish Kumar भैया एकदम छाए हुए हैं भाई, आईबीए के हेड रह चुके, sbi के हेड रह चुके, कोटक में एडवाइजर रह चुके, बेरिंग में एडवाइजर रह चुके, आंध्र प्रदेश के एडवाइजर हैं, एचएसबीसी एशिया के इंडिपेंडेंट डायरेक्टर हैं और दोस्तों भारत पे के चेयरमैन बन गए। भारत पे के क्या बन गए दोस्तों? चेयरमैन बन गए। भाई साहब क्या चाहिए बताइए, हैं दोस्तों? भारत पे ने एक ये भी शुरू किया था पोस्ट पे, भारत पे का ही पोस्ट पे है दोस्तों, buy now pay later, buy now pay pay later, ये पोस्ट पे दोस्तों भारत पे का ही है। भारत पे का ही दोस्तों ट्वेल्व क्लब है, ट्वेल्व क्लब जो है वो भारत क्लब का ही person to person peer to peer lending सेवा है। दोस्तों sbi ने इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए, ग्राहक अनुभव को बढ़ाने के लिए टीसीएस के साथ जो अपनी साझेदारी है उसने बढ़ा दिया है। 2001 से दोस्तों ये साझेदारी चल रही है। टीसीएस का BANCS core banking solution जो सॉफ्टवेयर है उसी से sbi का सारा काम होता है। पांच साल के लिए और बढ़ गया। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की रक्षा के प्रयासों के लिए नोबेल शांति प्राइज किसे दिया गया? तो नोबेल पीस प्राइज दुनिया का सबसे बेस्ट प्राइज माना जाता है, ये मारिया रेसा और दिमित्री मुराटेव को दिया गया, यानी इस बार पत्रकारों को दिया गया है, इस बार पत्रकारों को दिया गया। इब्राहिम रईसी, बिल्कुल इब्राहिम रईसी हैं इसके ईरान के राष्ट्रपति, मैं नाम ही भूल जाता हूँ, रईस नहीं याद रखूंगा, ईरान रईस, ईरान रईस, रईसी रईसी रईसी, बिल्कुल क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया। तो दोस्तों ताबड़तोड़ तरीके से हम लोगों ने पढ़ा। Bank Masters पर अब रोज क्लास होती है, इस बात को थोड़ा फैलाने के लिए थोड़ा शेयर कर दीजिए सभी लोग, प्यार से जो है गुरु दक्षिणा यही मांगता हूं कि इसे शेयर कर दीजिए, ठीक है। साढ़े पांच बजे मेरी क्लास होती है आपकी ऐप पर, तो ऐप पर मुझे फॉलो करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, उसे भी आप फॉलो कर लीजिए। ग्यारह बजे में मेरी क्लास होती है, लेकिन आज वो ग्यारह बजे क्लास नहीं हो पाएगी, ठीक है, क्योंकि आज कुछ आ, जो है वो कुछ फेस्टिवल का कुछ जो है पूजा वूजा है, इसलिए वो नहीं हो पाएगी, ठीक है। चलिए तो दोस्तों रात को नौ बजे वाईफाई स्टडी 2.0 पे भी मेरी क्लास होती है, रात को नौ बजे मुलाकात करेंगे अपने बेस्ट सेशन में, ठीक है, जहां बेस्ट 200 हम लोग current affairs six month current affair के चुनिंदा current affairs पढ़ते हैं। थैंक यू सो मच, शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद, जय Bharat, have a nice day. स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, अपनी पढ़ाई में व्यस्त रहिए। Love you all, have a nice day, bye bye, take care.